अपने स्वास्थ्य और हेल्थ के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ में प्रेस करें बेल आइकन वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए।
सो हेलो फ्रेंड्स, मैं रवि वर्मा और आज मैं बात करूंगा फंगल इन्फेक्शंस के बारे में, क्योंकि बहुत सारे मेल और बहुत सारे कमेंट आए थे जिसमें पूछा गया था कि सर आपने जो वीडियो बनाया है फंगल इन्फेक्शंस के बारे में, जो मेडिसिन आपने बताया है उस मेडिसिन को मैंने परचेज किया, मैंने खाया, फंगल इन्फेक्शन ठीक भी हुए, लेकिन वो फंगल इन्फेक्शन फिर से रिटर्न आ चुके हैं। तो इसके बाद मैं क्या करूं, क्योंकि बहुत सारे मेडिसिन मैं खा रहा हूं और वो फंगल इन्फेक्शन फिर से रिटर्न हो जा रहे हैं मेरे बॉडी में। तो ऐसा क्यों होता है? फंगल इन्फेक्शंस खत्म होने के बाद दोबारा क्यों आ जाते हैं? क्या आपने मेडिसिन का डोज सही ढंग से नहीं लिया? क्या कोई और कारण है जिसके कारण मेडिसिन जिसके कारण फंगल इन्फेक्शन रिटर्न हो रहे हैं आपके बॉडी में? तो सारी बातों के बारे में यहाँ पे मैं डिस्कस करूँगा आपके सामने, आखिर क्यों फंगल इन्फेक्शन रिटर्न होते हैं आपके बॉडी में, क्या कारण है, फंगल इन्फेक्शंस जब ख़त्म हो जाते हैं तो उसके बाद कौन सी मेडिसिन्स आपको लेनी चाहिए। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और हो सकता है तो इस वीडियो को शेयर करें ताकि ये इन्फॉर्मेशन दूसरे लोगों तक पहुंच सके। और वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें। ये तो हम सभी लोगों को पता है कि फंगी के कारण ही फंगल संक्रमण होते हैं, यानी फंगल इन्फेक्शंस फंगी के कारण ही होते हैं। लेकिन बहुत सारे लोगों में ये नहीं होता है। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिनको फंगल संक्रमण हो रखा होता है और उसके कांटेक्ट में कुछ लोग जाते हैं तो कुछ लोगों को फंगल संक्रमण हो जाता है, लेकिन कुछ लोगों को नहीं होता है। तो ऐसा क्या कारण है? अगर एक व्यक्ति को घर में किसी एक व्यक्ति को फंगल संक्रमण है तो बहुत सारे जितने भी फैमिली मेम्बर हैं उन सभी को फंगल संक्रमण नहीं होता है। ऐसा क्यों होता है? पहले आपको ये जानना जरूरी होगा। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जिन लोगों में रोग प्रतिरोधक क्षमता यानी इम्यूनिटी की कमी होती है उनमें ये फंगल संक्रमण बहुत तेज़ी से फैलता है। इम्यूनिटी की कमी के कारण बहुत सारे रोग उत्पन्न हो सकते हैं। रोग प्रतिरोधक क्षमता अगर आप में कम है तो आप बहुत सारे बीमारियों से ग्रसित हो सकते हैं। केवल फंगल संक्रमण ही एक नहीं है उसमें, लेकिन फंगल संक्रमण ये कॉमन है। अगर आप में इम्यूनिटी की कमी है, रोग प्रतिरोधक क्षमता की कमी है तो फंगल संक्रमण आप में बहुत तेज़ी से होगा। तो आखिर क्यों रिटर्न होता है? अगर आपने मेडिसिन्स खाया तो मेडिसिन्स खाने के बाद फंगल संक्रमण ठीक हो गए, उसके बाद रिटर्न हो गया। आपने क्रीम भी यूज किया, मेडिसिन भी यूज किया, सभी कुछ आपने इस्तेमाल करा, लेकिन उसके बाद वो फंगल इन्फेक्शंस फिर से रिटर्न हो गया। ऐसा क्यों होता है? इसका मेन तीन कारण होते हैं। पहला, रोग प्रतिरोधक क्षमता। अगर आप में रोग प्रतिरोधक क्षमता की कमी है तो आप कितने भी मेडिसिन्स खाएं वो fungle infections ठीक होने के बाद फिर दोबारा आप में रिटर्न हो जाएगा। अगर आप fungle infections के मेडिसिन्स खाते हैं तो उसके साथ डॉक्टर के सजेशन से ही मैं बोलूँगा, उसके साथ अगर आप इम्यून बूस्टर के भी कुछ मेडिसिन्स लेते हैं तो आपको बेहतर रिजल्ट दिखेगा fungle infections में। अगर आप ने मेडिसिन्स fungle infections के आपने मेडिसिन्स खा चुका है, आप मेडिसिन्स ले चुके हैं, fungle infections आपको ठीक हो चुका है और उसके बाद आप fungle infections के मेडिसिन्स बंद कर चुके हैं, तो उसके बाद कुछ नेचुरल भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत सारे ऐसे फूड आते हैं, फ्रूट आते हैं जो आपके रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ा सकता है, तो उन चीज़ों का आप बहुत ही ज़्यादा इस्तेमाल करें ताकि वो fungle infections आप में दोबारा लौट कर ना आए। ये तो पहला कारण हो गया कि क्यों आता है रिटर्न। रोग प्रतिरोधक क्षमता जिन लोगों में बहुत कम है उनमें fungle infections रिटर्न होंगे ही होंगे, क्योंकि जब तक आप में रोग प्रतिरोधक क्षमता नहीं है fungle infection से लड़ने के लिए तो वो मेडिसिन ही उस fungle infection से लड़ रहा है। और आप मेडिसिन बंद करते हैं तो उस मेडिसिन के बंद होने के बाद कुछ दिनों के बाद वो fungle infection रिटर्न हो जाते हैं, क्योंकि आप में रोग प्रतिरोधक क्षमता की कमी है, उस fungle infection से लड़ने वाले रोग प्रतिरोधक क्षमता की कमी है। तो आप बेहतर होगा कि आप अपने रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाएं। बहुत सारे ऐसे फ्रूट और फूड और मेडिसिन आते हैं जो आपके रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ा सकते हैं। इसमें जो दूसरा है वो इरेगुलरिटी ऑफ मेडिसिन, यानी मेडिसिन का सही ढंग से इस्तेमाल ना करना माना जाता है। अगर आपको fungle infections होते हैं इनिशियल पीरियड में और आप मेडिसिन शॉप में जाते हैं, fungle infections का मेडिसिन परचेज करते हैं, क्रीम परचेज करते हैं और उसका इस्तेमाल करते हैं, वो fungle infection ठीक होता है और फिर से आप में रिटर्न होता है, फिर से आप मेडिसिन परचेज करते हैं, फिर से इस्तेमाल करते हैं। उस तरह से fungle infections के मेडिसिन आपके बॉडी में रेसिस्ट करते जाते हैं। मतलब जो fungle infections आपको उस मेडिसिन से ठीक हो जाने चाहिए पूरी डोज में, अगर आप पूरी डोज में लेते हैं तो ठीक हो जाने चाहिए, लेकिन वो ठीक नहीं हो करके वो मेडिसिन आपके बॉडी में रेसिस्ट कर जाते हैं, क्योंकि आपको पूरी डोज का पता नहीं होता है। अगर आपको पता हो पूरी डोज का तभी आप मेडिसिन इस्तेमाल करें इनिशियल पीरियड में, क्योंकि इनिशियल पीरियड में fungle infections को ठीक कर पाना बहुत ही आसान होता है। लेकिन जिस तरीके से आप मेडिसिन खाते हैं वो मिडिल स्टेज में पहुंचता है, उसके बाद आप डॉक्टर के पास जाते हैं, डॉक्टर वो मेडिसिन लिखते हैं, फिर भी आपको उस मेडिसिन से ठीक होता है, फिर से रिटर्न हो जाता है। तो मैं सजेस्ट करूंगा कि आपको अगर पूरी डोज का पता हो तभी आप मेडिसिन इस्तेमाल करें खुद से, नहीं तो आप खुद से मेडिसिन इस्तेमाल ना करें। मैं हर एक वीडियो में बोलता हूं कि आपको अगर पूरी डोज लेना है तभी आपकी कोई भी प्रॉब्लम ठीक हो पाएगी। इसका जो थर्ड कारण है वो है डिपेंडेंसी ऑफ मेडिसिन, एक ही मेडिसिन पे डिपेंड होना। अगर आप fungle infections के मेडिसिन खा रहे हैं उससे ठीक नहीं हो रहा, फिर वही मेडिसिन खा रहे हैं, आप जंप करें। अगर आपका आपका फंगल इन्फेक्शन एलोपैथिक से ठीक नहीं हो रहा है तो आप होम्योपैथिक में भी जाएं, क्योंकि बहुत सारे ऐसे मेडिसिन हैं, बहुत सारे ऐसे इलाज हैं जिससे फंगल इन्फेक्शंस को ठीक किया जा सकता है। होम्योपैथिक में भी बहुत ऐसे मेडिसिन है जिसमें जिससे फंगल इन्फेक्शंस को ठीक किया जा सकता है। अगर होम्योपैथिक से भी ठीक नहीं हो रहा है तो आप आयुर्वेदिक में जाएँ। फंगल इन्फेक्शंस को ठीक करने के लिए बहुत ऐसे उपचार मौजूद हैं जिससे फंगल इन्फेक्शंस को बिल्कुल भी जड़ से ख़त्म किया जा सकता है। तो मैं सजेशन दूंगा कि आप खुद से मेडिसिन इस्तेमाल ना करें इनिशियल पीरियड में। मैंने पहले ही बताया है, इनिशियल पीरियड में फंगल इन्फेक्शंस को ठीक कर पाना बहुत आसान होता है, लेकिन जैसे जैसे वो सीवियर होता है, जटिल अवस्था में पहुंचता है, उसे ठीक कर पाना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर ज़रूर करें ताकि ये इन्फॉर्मेशन दूसरे लोगों तक पहुंच सके।